उद्योग नगर थाना इलाके में बाइक सवार दो बदमाशों ने एक युवक पर बुधवार रात को फाइरिंग कर दी, गनीमत रही की निशाना चूप गया और युवक बाल बाल बच गया, प्राथ में कुपचार के लिए उसे MBS अस्पताल पहुंचाया गया, वारदात गोविन नगर में एक मेडिकल की दुकान के पास हुई, मामले के अनुसार गोविन नगर निवासी रियाज मुहम्मद के मकान पर पुताई का काम चल रहा है, इस दोरान बाइक पर दो युवक गांजा बेचने के लिए आए, उनको मना किया तो उस समय वह चले गए लेकिन कुछ देर बाद वापस आये और ही फाइरिंग कर दी, निशाना चूप गया और गोली पुताई का काम कर रहे, च्छावनी रामचंदरपुर निवासी आयुश के हाथ पर लगी, सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और मुआयना किया, वारदात से जुड़ा एक CCTV फ झाल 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 झाल